आज है सोमवार, भगवान शिव का दिन, और हर बार की तरह आज भी आपको बहुत काम की जानकारी देने वाली हूँ। आपको बताने वाली हूँ कैसे शिवलिंग आपकी जिंदगी बदल सकते हैं। आपकी बातें भी होंगी, जो इस शो पर मिलता है वो और कहीं होगा भी नहीं। तो फिर शुरुआत करते हैं। आज आपको बताऊंगी किस समस्या के लिए किस तरह के शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए और शिव पर क्या अर्पित करने से हर संकट टलता है। साथ ही आपको हाथ मिलाने का तरीका और हाथ मिलाते ही सामने वाले का राज पहचानने की ट्रिक भी बताऊंगी और आपकी पलकों को खूबसूरत बनाने वाली ब्यूटी टिप भी होगी। चलिए, वक्त हो गया है आज के पहले महा उपाय के बारे में बात करने का। क्या मनोकामना पूरी नहीं हो रही है आपकी? आज थोड़े से सिंदूर और थोड़े से चंदन में पानी मिलाकर पेस्ट बनाएं। इस पेस्ट को एक डिब्बी में रखें और साथ में किसी बर्तन में थोड़ा सा सफेद मक्खन रखकर मंदिर जाएं। फिर वहां जाकर इस पेस्ट से सीधे हाथ की मिडिल फिंगर से हनुमान जी की पूंछ पर तिलक लगाएं, उनकी चेस्ट पर सफेद मक्खन छुआएं और फिर उनके मुख से सफेद मक्खन इस प्रकार छुआएं कि जैसे उन्हें खिला रहे हों। ये मक्खन घर लाकर सभी फैमिली मेंबर्स में बांट दीजिए। सोमवार के दिन आपको शिवलिंग की बहुत जरूरी जानकारी देने जा रही हूं। जी हाँ, आपको किस संकट के लिए किस शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप खुद भी पूरी विधि से शिवलिंग बना सकते हैं। वो किससे बनाना होगा ये सारी जानकारी आपको देंगे। दही को कपड़े में बांधकर निचोड़ देने के बाद उससे जो शिवलिंग बनता है उसकी पूजन करने से सारे सुख और धन की प्राप्ति होती है, शुक्र बलि होता है। मिर्च पीपल के चूरन में नमक मिलाकर बने शिवलिंग की पूजा करने से मनोकामना पूरी होती है। लसुनिया से बना शिवलिंग शत्रुओं का नाश करके विजय प्रदान करता है। बिब्बर से मिट्टी के बने शिवलिंग की पूजन होने से जहरीली चीजों से आपको बचाव मिलता है। कपूर से बने शिवलिंग का पूजन करने से आध्यात्मिक सफलता मिलती है, मुक्ति मिलती है। किसी भी फल को शिवलिंग के समान रखकर उसकी पूजा करने से उत्तम फल प्राप्त होता है। यज्ञ की भस्म से बने शिवलिंग की पूजा से कई सिद्धियां मिलती हैं। यदि बांस के अंकुर को शिवलिंग के समान उसको काट कर पूजा करते हैं तो वंश वृद्धि होती है, संतान प्राप्ति होती है। मिश्री यानी कि चीनी से बने शिवलिंग की पूजा से रोगों का नाश होता है, लेकिन डॉक्टर का इलाज जरूर कराते रहें। गुड़ से बने शिवलिंग से अन्न चिपकाकर पूजा करने से, शिवलिंग बनाकर पूजा करने से आप सफल होते हैं और फसल भी अच्छी होती है। जो हमारे किसान दर्शक हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा है। आंवले से बने शिवलिंग का रुद्र अभिषेक से मुक्ति और मोक्ष की प्राप्ति होती है। फूलों से शिवलिंग की पूजा से प्रॉपर्टी मिलती है।
दूर्वा से शिवलिंग के आकार को में गूंद कर उसकी पूजा करने से कोई अनहोनी आपको छू भी नहीं सकती। जौ, गेहूँ, चावल तीनों एक इक्वल क्वांटिटी में लेकर आटा बनाकर शिवलिंग की पूजा अगर उससे करते हैं तो सुख समृद्धि आती है। स्फटिक के शिवलिंग का पूजन करने से सभी कामनाओं का पूर्ण होता है। मोती के बने शिवलिंग का पूजन से स्त्री सौभाग्य में वृद्धि आती है। सोने से बने शिवलिंग का पूजन करने से सारे सुख समृद्धि की वृद्धि होती है। चांदी से बने शिवलिंग का पूजन करने से धन धान्य बढ़ता है। पीपल की लकड़ी से बना शिवलिंग दरिद्रता, पावर्टी को दूर करता है। पारद शिवलिंग का अभिषेक सबसे अच्छा माना गया है। घर में पारद शिवलिंग सौभाग्य, शांति, गुड हेल्थ, सुरक्षा और सौभाग्य को लाता है। दुकान, ऑफ़िस और फैक्ट्री में कारोबारी, बिज़नेस, ये वाले लोग जो हैं पारद शिवलिंग का पूजन करें, अचूक उपाय है। शिवलिंग के मात्र दर्शन ही सौभाग्यशाली होते हैं। इसके लिए किसी प्राण प्रतिष्ठा की ज़रूरत नहीं है, पर इससे ज़्यादा लाभ उठाने के लिए पूजन ज़रूर करना चाहिए। अब आज का दूसरा महा उपाय जानते हैं। क्या कारोबार और दुकान में फ़ायदा नहीं हो रहा है? पीपल के पेड़ का एक पत्ता लें, उसे गंगा जल से धो लें। गंगा जल ना होने पर दूध से, फिर पानी से धोएँ। फिर इस पत्ते पर किसी भी पेन से ये मंत्र लिखें, जय वीर हनुमान। इसके बाद इस पत्ते को घर के मंदिर में हनुमान जी की फ़ोटो या मूर्ति के सामने रख दें। अगले दिन अपने ऑफ़िस या दुकान या काम की जगह पर जहाँ पर आप बैठते हैं, उसके पास इस पत्ते को रख दें। ऐसा सात दिन करें, आठवें दिन सारे पत्ते इकट्ठे कर कर पानी में बहा दें। सोमवार के दिन भक्त भगवान शिव का अभिषेक करते हैं, कुछ ना कुछ अर्पित ज़रूर करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है महादेव को क्या अर्पित करने से कौन सा फल मिलता है? आज मैं आपको संकट और संकट से बचाने के लिए क्या अर्पित करना चाहिए वो बताने जा रही हूँ। अनाज अगर आप भगवान शिव को चढ़ाते हैं तो इससे क्या मिलता है? भगवान शिव को चावल चढ़ाने से धन की प्राप्ति होती है। तिल चढ़ाने से पापों का नाश होता है। इतना सा चढ़ाना है हर चीज, बाकी गरीबों को देनी है। जौ अर्पित करने से सुख में वृद्धि होती है। गेहूँ चढ़ाने से संतान वृद्धि होती है। ये सभी अन्न भगवान को अर्पण करने से गरीबों में बाद में बांट देना चाहिए। इतना सा चढ़ाएँ और बाकी बांट दें। भगवान शिव को कौन सा रस चढ़ाने से क्या फल मिलता है अब ये जानिए। बुखार होने पर भगवान शिव को जलधारा चढ़ाने से शीघ्र लाभ मिलता है। सुख और संतान की बुद्धि के लिए, वृद्धि के लिए जलधारा शिव की पूजा उत्तम बताई गई है। तेज दिमाग के लिए शक्कर मिला हुआ दूध भगवान शिव को चढ़ाएँ, इतना सा बाकी गरीबों को। सुगंधित तेल से भगवान शिव का अभिषेक करने पर समृद्धि में वृद्धि होती है। शिवलिंग पर गन्ने का रस चढ़ाया जाए तो सभी आनंदों की प्राप्ति होती है। शिव को गंगा जल चढ़ाने से भोग और मोक्ष दोनों की प्राप्ति होती है।
शहद से भगवान शिव का अभिषेक करने से सेहत अच्छी रहती है। भगवान शिव को कौन सा फूल चढ़ाया जाए, उसका क्या फल मिलता है जानिए। लाल और सफेद आंकड़े के फूल से भगवान शिव का पूजन करने पर मोक्ष की प्राप्ति होती है। चमेली के फूल से पूजन करने पर गाड़ी का सुख मिलता है। अलसी के फूलों से शिव का पूजन करने से भगवान विष्णु को प्रिय होते हैं ये। शमी के पत्तों से पूजन करने पर मोक्ष की प्राप्ति होती है। बेला के फूलों से पूजन करने पर सुंदर और सुशील पत्नी मिलती है। जूही के फूल से शिव जी का पूजन करेंगे तो घर में कभी अन्न की कमी नहीं होती। कनेर के फूलों से शिव पूजन करने से नए वस्त्र मिलते हैं। हर सिंगार के फूलों से पूजन करने पर सुख संपत्ति में वृद्धि होती है। धतूरे के फूल से पूजन करने पर भगवान शंकर संतान देते हैं जो नाम ऊंचा करती है। लाल दंड वाला धतूरा पूजन में शुभ माना गया है। दूर्वा से पूजन करने पर आयु बढ़ती है। अब आज का तीसरा महा उपाय जान लेते हैं। क्या उधार दिया हुआ पैसा फंस गया है? ऐसे में क्या करें? सफेद कागज पर किसी भी पेन से उस व्यक्ति का नाम लिखें जिससे पैसे उधार दिए हैं। फिर हनुमान जी के सामने कोई भी एक प्लेट रखें, उस प्लेट पर नमक फैला दें। फिर नमक पर वो सफेद कागज रखें जिस पर उस व्यक्ति का नाम लिखा है। उस कागज पर आटे का दिया बनाकर उसमें सरसों के तेल को भरकर दिया जलाएं। इसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें। चलिए शो को आगे बढ़ाते हैं और करते हैं। अरे बेबी, तुम कैसे अचानक?
हेलो Family Guru, बस आपसे मिलने का मन किया और मैं आ गई।
सब ठीक तो है?
हाँ ठीक है।
सच बोल रही हूँ, सब ठीक है?
हाँ ठीक है। आ, आपको कैसे पता कि कुछ ठीक नहीं है?
क्योंकि मैं तुमसे हाथ मिला रही हूँ और तुम्हारा हाथ बता रहा है कि तुम ठीक नहीं हो।
हाथ से भी पहचान सकते हैं कि हमें कोई परेशानी है?
क्यों? ये तो बहुत खास सीक्रेट है, मैंने तुमसे शेयर नहीं किया।
नहीं।
तो चलिए फिर तुमसे और अपने दर्शकों से शेयर करते हैं कि कैसे हाथ मिलाने से हम इन छोटी-छोटी चीजों के बारे में पता लगा सकते हैं।
बिल्कुल।
देखिए, हस्तरेखा शास्त्र के अनुसार अगर किसी इंसान की हथेली पतली हो, यहां से देखिए, अगर पतली हो तो इंसान, और साथ में सूखी भी हो, आप छुएं और वो बिल्कुल ड्राई हो, तो ऐसा इंसान चिंता में रहने वाला होगा, ज्यादा समय घबराया हुआ रहेगा, टेंशन स्ट्रेस उसके जीवन का हिस्सा होगा। ऐसे लोग किसी भी काम को ठीक से करने में सक्षम नहीं होते हैं। दूसरी सिचुएशन होती है, किसी से हाथ मिलाए और आपका हाथ मोटा हो जाए, क्योंकि उसका हाथ मोटा हो, सॉफ्ट हो, गुदगुदा हो। ऐसे लोगों के हाथ अगर भारी और कोमल हैं तो ये बहुत विलासी होते हैं, लग्जरीज, प्लेजर्स इन्हें बहुत पसंद होते हैं। इनको सारी सुख सुविधाएं मिलती भी हैं, इनके पास ऐश आराम की सभी चीजें होती भी हैं।
तीसरे तरीके की, अगर आप किसी से हाथ मिलाएं, उनकी हथेली जो है वो पतली हो, सॉफ्ट भी हो, लेकिन पिलपिली हो जाए, यूं आपका हाथ अंदर जाने लग जाए, धंसने लग जाए, तो ऐसे लोग आलसी हो जाते हैं। ऐसे लोग जो हैं वो अपने आलस के कारण जिंदगी में बहुत कुछ बर्बाद कर देते हैं। आप छू कर अगर पिलपिला हाथ है तो आप कह सकते हैं कि इस इंसान आलस के कारण ही इसका सब खत्म हो गया। देखिए, हाथ की रेखाओं में, मतलब हम हस्तरेखा विज्ञान की अगर बात करें तो इसमें एक और बात है कि अगर आप किसी से हाथ मिलाएं और उसका हाथ स्टिफ हो, हार्ड हो, कठोर हाथ मतलब मेहनती, तो ऐसे लोग मेहनती होते हैं। आप मजदूरों से हाथ मिलाइए, कितने कठोर हाथ होते हैं। तो अगर अच्छे स्टेटस का भी आदमी है पर हाथ कठोर है, यानी कि बहुत मेहनती है, दिन रात मेहनत करता है, इस चीज से आप अंदाजा लगा सकते हैं। अब एक और सीक्रेट समझिए। जैसे आप ये हाथ देख सकते हैं, ये उंगलियों का जो हिस्सा है ये आपकी प्लानिंग है, और जो हथेली का हिस्सा है ये आपकी एग्जीक्यूशन है। आप एफर्ट क्या करते हैं। अगर किसी के ऊपर का हिस्सा ज़्यादा लंबा हो और ये छोटा हो जाए, सपोज इतना हाथ हो जाए, तो ये इंसान सोचेगा तो बहुत, लेकिन करेगा कम। लेकिन अगर ये हिस्सा छोटा हो जाए और ये हिस्सा बड़ा हो जाए, जिनकी हथेली बड़ी होती है, ऐसे लोग कम प्लानिंग से या दूसरे के आइडिया से एग्जीक्यूट ज़्यादा कर लेते हैं। और अगर ये बराबर हो, जैसे कि इनका है, आप लगभग देखेंगे, नाप के देखिए तो ये ऑलमोस्ट बराबर है। ऐसे लोग जो सोचेंगे वो कर लेंगे, ये खास बात होती है। तो हथेली से आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब एक बात, जिन लोगों की हथेली के सेंटर में गड्ढा होता है, कुछ लोगों के हाथ यूं होते हैं, बीच में गड्ढा होता है, ऐसे लोगों को अनलकी समझा जाता है। ऐसे लोग अपनी दुनिया में डिप्रेशन में रहते हैं। मगर यही इंसान अगर फिलोसोफर है, साइंटिस्ट है, तो सक्सेसफुल हो जाएगा, क्योंकि अकेले में जाएगा तभी कुछ रिसर्च करेगा ना। तो हथेली का गड्ढा देखिए इंसान करता क्या है, फिर प्रिडिक्शन दीजिए, नहीं तो आधे पंडित बन जाएंगे और बड़ी मुश्किल हो जाएगी। एक और बात, अगर ये हथेली बड़ी होगी और चौड़ी होगी, पाम अगर आपका जितना चौड़ा होगा उतनी ज़्यादा आप सोच समझकर काम करेंगे। जिन लोगों की हथेली नॉर्मल से ज़्यादा छोटी होती है वो अपनी योजनाओं को, मतलब अपनी प्लानिंग को, मैंने आपको बताया ना, वो ठीक से एग्जीक्यूट नहीं कर पाते। प्लानिंग और एग्जीक्यूशन, और ऐसे लोगों की हैंड राइटिंग बड़े अक्षरों वाली होती है, इस चीज़ को भी देखिएगा। अगर किसी इंसान की हथेली फ्लेक्सिबल हो, बिल्कुल लचीली हो, सॉफ्ट हो, और अंगूठा भी पूरी तरह से फ्लेक्सिबल हो, जैसे इनका थोड़ा सा रिजिड है और ये थोड़ा सा ज़्यादा मुड़ा हुआ है, तो जितनी ज़्यादा आपका अंगूठा, आप देख सकते हैं दोनों अलग अलग अंगूठे, जितना आपका अंगूठा नॉर्मली रिजिड होता है उतने ज़्यादा आप रिजिड होते हैं, और जितनी इसमें फ्लेक्सिबिलिटी होती है उतने ज़्यादा आप सिचुएशंस में फ्लेक्सिबली काम कर पाते हैं। तो जब हाथ भी मिलाते हैं तो अंगूठे की शेप से ही अंदाज़ा लगा लिया करें कि इंसान रिजिड है कि फ्लेक्सिबल।
जिन लोगों का अंगूठा बहुत कठोर होता है, हार्ड होता है, ऐसे लोग आसानी से दूसरों की बात में यस नहीं बोलते, मतलब वो ढीठ होते हैं। अंगूठा आपकी विल पावर है, ये जितना सॉफ्ट आप उतने सॉफ्ट, ये जितना स्ट्रॉन्ग और रिजिड आप उतने ढीठ होंगे। तो अब आप समझी कि हाथ मिलाने से हम कैसे इंसान के राज जान सकते हैं।
बिल्कुल, और हमारे दर्शकों को भी पता चल गया कि हाथ से हम कैसे दूसरे की परेशानी भी जान सकते हैं।
बिल्कुल। पलकों की बात हो ही रही है तो आपको पलक झपकाने के हिसाब से किसी की पर्सनालिटी कैसी होती है ये बता देती हूँ। बस आपको थोड़ा सा टाइम नोट करना होगा, ठीक है? बहुत ही इंटरेस्टिंग जानकारी देने जा रही हूँ। पाँच सेकंड के गैप में जो पलकें झपकाते हैं, ऐसे लोग जीवन में परेशान होते हैं, जीवन में धन और प्रॉस्पेरिटी की कमी होती है। जो लोग 10 सेकंड के गैप में यूजुअल पलकें झपकाने वाले होते हैं, वो दूसरों पर आश्रित होते हैं, यानी कि दूसरों से अपना काम करवाकर खुशी महसूस करते हैं। जो लोग 15 सेकंड तक अपनी पलकों को यूजुअली होल्ड कर लेते हैं, जल्दी पलकें नहीं झपकाते, कि चालाक होते हैं, जल्दी जल्दी फैसले करते हैं। जो 20 सेकंड के गैप में अपने पलकें झपकाने वाले होते हैं, ये स्थिर बुद्धि वाले लोग होते हैं, प्रभावशाली पर्सनालिटी होती है। जो 25 सेकंड या इससे ज़्यादा गैप में पलकें झपकाने वाले होते हैं, ये आकर्षक पर्सनालिटी के होते हैं, अच्छे व्यवहार से सबको इन्फ्लुएंस कर लेते हैं। तो इसलिए अगर आप जल्दी जल्दी पलकें झपकाते हैं तो पलकों को रोकना सीखें। चलिए, वक्त हो गया है आज के हमारे पहले व्यूअर से बातचीत करने का। पीलीभीत से शिवानी शर्मा ने अपने हाथ का Video हमें भेजा है। शिवानी की परेशानी यह है कि शादी नहीं हो रही है, रिश्ता नहीं मिल रहा है, घर की आर्थिक स्थिति भी बहुत खराब है, उपाय जानना चाहती हैं। शिवानी, आप बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होइए। नॉर्थ डायरेक्शन में दो नीले बल्ब लगाइए, 24 घंटे चलाइए और साथ साथ शिवलिंग के ऊपर हर दिन दो बूंद शहद से ओम बनाकर रोज ये करना शुरू कीजिए। 60 डेज कीजिए, देखिए परेशानियां कैसे टलने लगती हैं। आप भी फेसबुक पर Saas Bahu Family Guru से जुड़िए, अपने इश्यूज हमें भेजिए और शो देखते रहिए, सोल्यूशन तो यही मिलेगा। एस्ट्रो स्पेशल में आपको वो जानकारी देती हूँ जो सिर्फ आपके और मेरे बीच की होती है। जी हाँ, और वो खास जानकारी क्या है आज की जानते हैं। क्योंकि पलकों की बात हो रही है तो चलिए आपको एक सीक्रेट बताती हूँ। पलकें जो हैं आपके चेहरे पर, ये बताती हैं कि आपका कितना केयरिंग नेचर है, आप कितने अफेक्शनेट हैं, आप कितने सेंसिटिव हैं। हम कहते हैं ना कि उसने ऐसी बात कर दी, मेरी पलकें भारी हो गई, तो पलकें आपका इमोशनल नेचर बताती हैं।
अगर आप एक हस्बैंड और वाइफ को देखें, उसमें जिसकी ज़्यादा भारी या जिसकी हैवी लैशेज होंगी वो इंसान ज़्यादा केयरिंग होगा। जितनी पलकें हल्की होंगी, ऐसे लोग इतने इनसेंसिटिव होते हैं। इसलिए जब आप किसी से प्यार करें या रिश्ता जोड़ें तो उसकी पलकें देख लें। अगर उसकी पलकें आपसे ज़्यादा भारी हैं तो वो आपका ज़्यादा ख्याल रखेंगे, और अगर कम है तो फिर आप ही की रेल बनेगी। अब चौथा महा उपाय जानते हैं। क्या कोई ऐसा ही है जिससे रिश्ते बेहतर करना चाहते हैं? रात को हनुमान मंदिर जाएं, उनकी मूर्ति के सामने सरसों का तेल भरें, चौमुखी दीपक जलाएं, फिर हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी को प्रणाम करके घर आ जाएं। घर में रिलेशनशिप्स अच्छे होने लगेंगे। फेसबुक पर हमारी एक दर्शक प्रियंका कदम ने हमसे एक सवाल किया है। प्रियंका मन चाहे प्यार से शादी के उपाय जानना चाहती हैं। जेनरिक सवाल से बहुत लोगों का भला होगा, लेकिन एक ज्ञान की बात पहले बता देती हूँ। आपने देखा है मैक्सिमम लव मैरिजेस में ही डिवोर्स या मुश्किलें आती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कई बार हम अपनी जिद से नियति के अगेंस्ट जाकर काम करते हैं। जब आप किसी से प्यार करें तो कुदरत पे भरोसा करें। अगर प्यार से सारी चीज़ें साथ साथ मिलके उसका आपका साथ बना दे तो ये ठीक। अगर आप आउट ऑफ द वे लड़ झगड़ कर करेंगे तो आज नहीं तो कल पापड़ तो आप भी बेलेंगे। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। जिससे प्यार करते हैं, अगर उसका साथ चाहते हैं, उससे शादी चाहते हैं, तो ये म्यूचुअल बात होनी चाहिए। अगर म्यूचुअल बात है तो एक दूसरे के वॉलेट में अपनी तस्वीर रख लीजिए और उसके पीछे एक स्वास्तिक लगा दीजिए। इससे रिश्तों में स्ट्रेंथ बढ़ती है। एंटरटेन तो आप होते ही हैं, लेकिन अपने फ्यूचर को संभालिए, उसे देखिए। हर दिन एक छोटी सी टिप फॉलो कर कर आप हर दिन अच्छा और हैप्पी बना सकते हैं। तो फिर जानिए मेष राशि वालों को कल क्या करना है। मेष राशि के लोग कल सूर्य को मिश्री वाला पानी चढ़ाएं। लक आपका साथ दे रहा है कल 63%। वृषभ राशि वाले लोग बड़े भाई बहन की बात मानें। किस्मत आपका साथ दे रही है 59%। मिथुन राशि वाले लोग मंदिर जरूर जाएं। किस्मत आपका साथ दे रही है 74%। कर्क राशि वाले लोग घर वालों के साथ बैठकर खाना खाएं। लक आपका साथ दे रहा है 55%। सिंह राशि वाले लोग शाम को घर में कपूर जलाइए। लक आपका साथ दे रहा है 70%। कन्या राशि वाले लोग विष्णु जी की पूजा जरूर करें। किस्मत आपका साथ दे रही है 69%। तुला राशि वाले लोग बच्चों को कोई मिठाई खिलाइए। लक आपका साथ दे रहा है 61%। वृश्चिक राशि वाले लोग सूजी का हलवा खाइए। लक आपका साथ दे रहा है 66%।
धनु राशि वाले लोग, काम में घर वालों की मदद लीजिए। किस्मत आपका साथ दे रही है 68 परसेंट। मकर राशि वाले लोग, लक्ष्मी जी की पूजा करें आप। किस्मत आपका साथ दे रही है 62 परसेंट। कुंभ राशि वाले लोग, लस्सी जरूर पीनी है आपने। किस्मत आपका साथ दे रही है कल के दिन 64 परसेंट। और मीन राशि वाले लोग, चमड़े का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, नो लेदर आइटम्स। और लक आपका साथ दे रहा है 60 परसेंट। अब जानते हैं आज का पांचवा महा उपाय। क्या विघ्न बाधा दूर करना चाहते हैं आप? घर में किसी शांत कमरे में पूरब या उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठें। अपने सामने हनुमान जी की फोटो रखें और प्रार्थना करें। आंखें बंद करके हनुमान जी के रुद्र रूप को विजुअलाइज करें। इमेजिन करें कि वो सैकड़ों सूर्यों की तरह चमक रहे हैं। वो समुद्र पार करके राक्षसों का नाश कर रहे हैं। वो मेरे जीवन की विघ्न बाधाओं को भी दूर कर रहे हैं। फिर मंत्र ओम हरि मरकट मरकटाए स्वाहा का पाठ करें। जब पाठ हो जाए तो शांत होकर आपको कुछ देर के लिए वहीं बैठे रहना है। ऐसा करने पर हनुमान जी की शक्तियों को आप महसूस कर पाएंगे, विघ्न बाधाएं दूर होने लगेंगी। आज जाने का वक्त हो गया है, लेकिन कल है मंगलवार और कल मैं आपको बजरंग बली की बात बताऊंगी। उन सात कलर्स की बात करूंगी जो हर दिन आपको सौभाग्यशाली बनाएंगे। वो कल का दिन बहुत अहम है। अब चलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर।